सब्सक्राइब कीजिए momsmagic tastyfood channel को, साथ में बेल आइकन भी दबाइए मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं Anuradha Dubey momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूँ।
आज हम बनाएंगे bombay karachi halwa. ये हलवा बाकी हलवों से स्वाद और टेक्सचर में काफ़ी अलग होता है। ये हलवा बहुत ही सॉफ्ट, स्पंजी और कलरफुल बनकर तैयार होता है और ये बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है जो कि खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। तो अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे हम एक बाउल और उस बाउल में हम डालेंगे करीब 1 कप कॉर्नफ्लोर, जिसे आप कॉर्न स्टार्च के भी नाम से जानते हैं। अगर आप इसे माप से देखेंगे तो ये करीब 200 ग्राम है। इसके बाद हम इसी कप से डालेंगे इसमें 3 कप पानी। इसका हम एक पतला घोल बनाकर तैयार करेंगे। कॉर्नफ्लोर आप अपने हिसाब से जितना भी लें, आप उसमें 3 से 4 गुना पानी ज्यादा डालें। पानी डालने के बाद हम कॉर्नफ्लोर को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो कॉर्नफ्लोर को घोलकर हमने तैयार कर लिया है। तो अब हम इसे साइड में रख देंगे और अब हम जाएंगे नेक्स्ट स्टेप की ओर। अब हम कढ़ाई गैस के ऊपर रख देंगे और इसमें हम डालेंगे 2 कप चीनी। अगर आप इस चीनी को मेजरमेंट से देखेंगे तो ये करीब आधा किलो होगी। इसके बाद हम इस चीनी में डालेंगे 1.5 कप पानी और इस चीनी को चलाते हुए हम इसे अच्छी तरह से पिघला लेंगे। यहाँ पे हमें इस चीनी की चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ हमें चीनी पिघलने तक इसे अच्छी तरह से चलाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चीनी हमारी अच्छी तरह से पिघल चुकी है और इसमें भी हल्का सा उबाल आने लगा है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे जो हमने कॉर्नफ्लावर का घोल बनाकर रखा हुआ है। सारा घोल हम इसमें डाल देंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। इसे डालने के बाद हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे चलाते हुए इसे अच्छी तरीके से पकाएंगे। आप यहाँ पे एक बात का ध्यान रखें कि जब भी कॉर्नफ्लोर आप इसमें डालें तो इसे लगातार चलाते रहें, नहीं तो थोड़ी सी हीट लगने से ही कॉर्नफ्लोर जमने लगता है और अगर आप इसे कंटिन्यूसली चलाएंगे नहीं तो ये कढ़ाई में जल सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 2 से 3 मिनट बाद ही हल्का हल्का सा कॉर्नफ्लोर जमने लगा है और ये बहुत ही जल्दी जमकर तैयार हो जाता है। जैसे ही कढ़ाई में हल्का सा कॉर्नफ्लोर जमने लगे वैसे ही आप अपने हाथों की थोड़ी सी स्पीड बढ़ा दें ताकि हमारा कॉर्नफ्लोर अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। और अगर आप इसे धीरे-धीरे चलाते रहेंगे तो इसमें गुठलियां भी पड़ सकती हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा कॉर्नफ्लोर बहुत अच्छी तरीके से मिक्स हुआ है और इसमें बिल्कुल भी गुठलियां नहीं पड़ी हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा नींबू का रस। नींबू का रस डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से चला लेंगे। नींबू डालने से क्या होगा कि जो हमारा हलवा है वो क्रिस्टलाइज नहीं होगा और बहुत ही अच्छी तरीके से बनकर तैयार होगा। नींबू का रस डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच देसी घी। घी डालने के बाद हम इस हलवे को चलाते हुए इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। यहाँ पे हम इस हलवे में एक साथ घी नहीं डालेंगे, तो इसलिए हम इसमें एक एक चम्मच घी डालेंगे और इसे मिक्स करते रहेंगे। घी डालने से क्या होगा कि जो आपका हलवा है बहुत ज़्यादा पारदर्शी यानी कि ट्रांसपेरेंट बनेगा। अब हम इसमें 1 चम्मच घी और डालेंगे और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे।
तो यहाँ पे मैंने इस हलवे में पूरे सात चम्मच घी का यूज़ किया है। तो इसमें हम एक एक चम्मच घी डालते रहेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। यहाँ पे इस हलवे को बनाने में थोड़ा सा समय लगता है, लेकिन इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आता है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से खरबूज के बीज, जिसे मैंने पहले से ही भूनकर रखा हुआ है, और ये भी हमारे ड्राई फ्रूट्स का एक हिस्सा है। आपको ये बीज किसी भी सुपरमार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाते हैं और काफी मिठाई, चटनी और ग्रेवी में यूज किया जाता है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़े से काजू, बादाम और पिस्ता, और इसे डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से चला लेंगे और हमें इसे इतना पकाना है कि जब तक ये खुद से कढ़ाई को ना छोड़ने लगे। तो सारी चीज़ों को हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर। इलायची पाउडर डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर। मैंने यहाँ पे ऑरेंज फूड कलर का यूज किया है, आप यहाँ पे कोई भी कलर का यूज कर सकते हैं। फूड कलर को डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और इसे अच्छी तरीके से उबाल आने तक पकाएंगे। हलवाई जैसा स्वाद देने के लिए हम इसमें डालेंगे दो से तीन ड्रॉप्स केवड़ा एसेंस। ये डालना ऑप्शनल है, अगर आपके पास केवड़ा एसेंस है तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप करें। अब हम इसे इसी तरीके से उबलते हुए दो से तीन मिनट तक और पकाएंगे। तो इसे पकाते हुए मुझे दो से तीन मिनट हो चुके हैं और हमारा मिक्सचर भी कढ़ाई को छोड़ने लगा है। तो ये बर्फी जमने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बिल्कुल इसी कंसिस्टेंसी की रहेगी तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से जमकर तैयार होगी। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे तुरंत ही किसी बर्फी की ट्रे या प्लेट में निकाल लेंगे। आप इसे जमाने में थोड़ी भी देरी ना करें, नहीं तो ये फटाफट जमने लगती है। तो यहाँ पे मैंने बर्फी की ट्रे ली है, जिसे मैंने अच्छी तरीके से घी से ग्रीस किया हुआ है और इसी ट्रे में मैं सारे मिक्सचर को निकाल दूंगी। आप यहाँ पे बर्फी की लेयर अपने हिसाब से मोटी या पतली रख सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसे सारे ट्रे में अच्छी तरीके से फैला देंगे। इसके बाद हम इसके ऊपर से डालेंगे बारीक कटा हुआ काजू, बारीक कटा हुआ बादाम और बारीक कटा हुआ पिस्ता। तो बर्फी को जमने के लिए हम इसे इसी तरीके से छोड़ देंगे और ये बहुत ही जल्दी जमकर तैयार हो जाती है। तो बर्फी को जमाए हुए मुझे आधा घंटा हो चुका है और बर्फी भी हमारी अच्छी तरीके से सेट हो चुकी है। तो इसे हम पीसेस में कट कर लेंगे। तो पीस आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा काट सकते हैं। तो यहाँ पे आप एक बात का ध्यान रखें कि जब भी आप ये बर्फी जमाएं तो इसे जमने के लिए फ्रिज में ना रखें, नहीं तो ये फ्रिज से निकालने के बाद थोड़ी सी चिपचिपी हो जाती है। तो सारी बर्फी को हमने चौकोन शेप में काट लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना परफेक्ट जमा है हमारा bombay karachi halwa. बिल्कुल ट्रांसपेरेंट, बहुत ही अच्छी तरीके से सॉफ्ट और जमकर तैयार हुआ है। तो आप इस हलवे को प्लास्टिक में रैप करके रखें और हफ्ते भर तक एंजॉय करें। खाने में बहुत ज्यादा डिलीशियस और सॉफ्ट, मुंह में रखते ही घुल जाता है। तो आप भी इस हलवे को बनाइए, खाइए, खिलाइए और एंजॉय कीजिए।
अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।